नमस्कार दोस्तों आप सभी का बुक्स फोर्यो यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है आज हम लोग मुनशी प्रेम चंद जी की रचना की हुई एक कहानी सुनने वाले हैं जिसका नाम है नमक का दाड़ोगा तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं नमक का करने लगे अनेक प्रकार के चल प्रपंचों का सुत्र पात हुआ कोई घूस से काम निकालता था कोई चालाकी से अधिकानियों के पौव बारा थे पटवारी गिरी का सर्वसम्मानित पद छोड़ छोड़ कर लोग इस विवाग की वरंग दाजी करते थे इसके दाड़ोग प्रेम की कथाएं और स्रिंगार रस के काव्य पड़कर फार्सी दान लोग सर्वोच्य पद पर नियुक्त हो जाया करते थे मुंसी वंसीधर भी जुलेखा को विरह कथा समाप्त करके मजनु और फरहाद के प्रेम वृत्तांत को नल और नील की लड़ाई और अमेरिका के आविस्कार से अधिक महत्वा की बाते समझते हुए रोजगार की खोज में निकले उनके पिता एक अनभवी पुरुस थे समझाने लगे बेटा घर की दुर्दशा देख रहे हो रिंड के बोज से दबे हुए हैं लड़किया हैं वह घास पूस की तरह बढ़ती चली जाती हैं मैं कगारे का व्रिक्ष हो रहा हूँ ना मालूम कब गिर परूँ अब तुमी घर के मालिक मुखतार हो नौकड़ी में ओधे की और ध्यान मत देना ये तो पीर का मजार है निगाह चरावे और चादर पर रखनी चाहिए ऐसा कम ढूनना जहां कुछ उपड़ी आये हो मासिक वेतन तो पूर्ण मासी का चांद है जो एक दिन दिखाई देता है और घर्टे घर्टे लुप्त हो जाता है उपड़ी आये बहता हुआ श्रोत है जिससे सदेव प्यास बुझती है वेतन मनुष्य देता है इसी से उसमें वृद्धी नहीं होती उपड़ी आमदनी इश्वर देता है इसी से उसकी बरकत होती है तुम स्वय विद्वान हो तुम्हें क्या समझाओं इस विशय में विवेक की बड़ी आवश्यक्ता है मनुष्य को देखो उसकी आवश्यक्ता को देखो और आवसर देखो उसकी उपड़ांत जो उचित समझो करो गरजवले आदमी के साथ कठोड़ता करने में लाब ही लाब है, लेकिन बेगरज को दाव पर पाना दरा कठिन है, इन वातों को निगाह में बांध लो, ये मेरी जन्म भड़ की कमाई है, इस उपदेश के बाद पिताजी ने आशिरवात दिया, वनसिधर आग्याकारी पुत्र थे, ये लेकिन अच्छे सकुन से चले थे, जाते ही जाते नमक विवाग के दारोगा पदपर प्रतिष्ठित हो गए, वेतन अच्छा और उपड़ी आयका तो ठीकाना न था, वृद्ध मुनसी जी को सुक समवाद मिला तो फूले न समाए, महाजन कुछ नरम पड़े, कलवार की अ लेकिन इस थोड़े समय में ही उन्होंने अपनी कार्य कुछलता और उत्तम आचार से अफसरों को मोहित कर लिया था, अफसर लोग उन पर बहुत विश्वास करने लगे, नमक के दफ्तर से एक मिलपूर्व की और जमना बहती थी, उस पर नाओ का एक पूल बना हुआ था, दारोगा जी किवार बंद किये मिठी नींद सो रहे थे, अचानक आख खुली तो नदी के प्रवा की जगा गारियों की गरगराहट तथा मलाहों का कुलाहल सुनाई दिया, उठ बैठे, इतनी राद गए गारिया क्यों नदी के पार जाती है, अवश्य कुछ न कुछ गोल माल है, तरक ने भ्रम को पूष्ट किया, वर्दी पहनी, तमंचा जेब में रखा, और बात की बात में घोड़ा बढ़ाय हुए पुल पढ़ा पहुचे, गारियों की एक लंबी कतार पुल के पार जाती देखी, डाट कर पूछा, किसकी गारिया है, थोड़ी देर तक सन्न आटा रहा, आदमियों में कुछ काना फुसी होई, तब आगे वाले ने कहा, पंडित अलोपी दिन की, कौन पंडित अलोपी दिन? दाता गंच के, उन्षेधर चों के, पंडित अलोपी दिन इस इलाके के सबसे प्रतिष्ठित जमिदार थे, लाखों रुपय का लेंदेन क अंग्रेज अफसर उनके इलाके में शिकार खेलने आते और उनके महमान होते, बाड़ा हो मास सदावर्थ चलता था, मुनसी ने पूछा, गारिया कहां जाएंगी? उत्तर मिला कानपुर, लेकिन इस प्रश्नपर की इनमें क्या है सन्नाटा छा गया, दारोगा साहब का और भी बड़ा, कुछ देर उत्तर की बाट देखकर वो जोड से बोले, क्या तुम सब गुंगे हो गया हो, हम पूछते हैं इनमें क्या लदा है? जब इस बार भी कोई उत्तर ना मिला, तो उन्होंने घोडे को एक गारी से मिला कर बोडे को टटोला, भ्रम दूर हो गया, ये नमक के ढेले थे, पंडित अलोपिदीन अपने सजीले रत पर सवार, कुछ सोते, कुछ जागते, चले आते थे, अचानक कही गारी वानों ने घबडाय हुए आकर जगाया, और बोले महराज, दरोगा ने गारियों रोग दी है, और घाट पर खड़े आपको बुलाते ह पंडित अलोपिदीन का लक्षमी जी पर अखंड विश्वास था, वो कहा करते थे कि संसार का तो कहना ही क्या, स्वार्ग में भी लक्षमी का ही राज्य है, उनका ये कहना यथार्थ ही था, नियाय और नीती सब लक्षमी के ही खिलोने हैं, इन्हें वो जैसे चाहती है, न के बीरे लगा कर खाएं, फिर लिहाफ ओड़े हुए, दारोगा के पास आकर बोले, बाबुजी आशिरवाद, कहिए, इसमें ऐसा कौन सा अपड़ाद हुआ, कि गारियां रोग दी गई, हम ब्रामनों पर तो आपकी क्रिपादरिष्टी रहनी चाहिए, वंसिधर रुखा का तो घर का मामला है, हम कभी आप से बाहर हो सकते हैं, आपने व्यर्थ का कष्ट उठाया, ये हो नहीं सकता कि इधर से जाएं और इस घाट के देवता को भेट न चरहएं, मैं तो आपकी सेवा में स्वें ही आ रहा था, वंशिधर पर एश्वर्य की मोहिनी वंशि का आपका काईदा के अनुसार चलान होगा, बस मुझे अधिक वातों की फुर्सत नहीं है, जमादार बदलु सिंग, तुम हीने हिरासत में ले चलो, मैं हुक्म देता हूँ पंडित अलोपी दीन स्थंबित हो गए, गारिवानों में हलचल मज गई, पंडित जी के जीवन में कदाचित ये पहला ही अफसर था कि पंडित जी को ऐसी कठोर बाते सुननी पड़ी, बदलु सिंग आगे बढ़ा, किन्तो रोब के मारे ये साहस न हुआ कि उनका हाथ पक बहुत दिन भाव से बोले, बाबु साहब ऐसा न कीजिये, हम मिट जाएंगे, इज्जत धूल में मिल जाएगी, हमारा अपमान करने से आपके हाथ क्या आएगा, हम किसी तरह आप से बाहर थोड़े ही हैं? वन्शिधर ने कठोर स्वर में कहा, हम ऐसी बाते नहीं सुनना चाहते, अलोपिदीन ने जिस सहारे को चटान समझ रखा था, वो बैरों के नीचे खिसकता हुआ मालुम हुआ, स्वाभिमान और धन एश्वरिय को कड़ी चोट लगी, किन्तो अभी तक धन की सांख्यक सकती का पुड़ा भरुसा था, अपने मुकतार से बोले, लाला जी, एक हजार के नोट बाबु सहाब को भेट करो, आप इस समय भूके सिंग हो रहे हैं, वंशिधर ने गड़म हो कर कहा, एक हजार नहीं, एक लाग भी मुझे सच्चे मार्ग से नहीं हटा सकते, धर्म की इस बुद्धी हिन दृरता और देव दूरलव त्याग बर मन बहुत जुझ लाया, अब दोनों शक्तियों में संग्राम होने लगा, धन ने उचल उचल कर आक्रमन करने शुरू किये, एक से पाँच, पाँच से दस, दस से पंदरा और पंदरा से बीस हजार तक नौबत पहुँची, किन्तो धर्म अलोकिक वीरता के साथ बहुत संख्यक सेना क के सम्मुख अकेला परवत की भाती अटल अविचलित खड़ा था, अलोपीदीन निरास हो कर बोले, अब इस से अधिक मेरा सहस नहीं, आगे आपको अधिकार है, वंशिधर ने अपने जमादार को ललकारा, बदलू सिंग, बदलू सिंग मन में दारोगा जी को गालिया दे जीए, मैं 25,000 पर निप्टारा करने को तयार हूँ, असंभव बात है, 30,000 पर किसी तरह भी संभव नहीं, क्या 40,000 पर भी नहीं, 40,000 नहीं 40,000 पर भी असंभव है, बदलू सिंग इस आदमी को हिरासत में लेलो, अब मैं एक सब्द भी नहीं सुनना चाहता, धर्म ने धन क पैरो तले कुचल डाला, अलोपीदीन ने एक हृष्ट पुष्ट मनुश्य को हतकरिया लिये हुए अपनी तरफ आते देख, चारो और निराश और कातर दृष्टी से देखने लगे, इसके बाद मुर्चित होकर गिर पड़े, दुनिया सोती थी, पर दुनिया के जीव ज लागती थी, सबेरे देखिये तो बालक वृद्ध सब के मुह से यही बात सुनाई देती थी, जिसे देखिये वही पंडिजी के इस व्यवहार पर टिका टिपणी कर रहा था, निंदा की बोचारे हो रही थी, मानो संसार से अब पापी का पाप कट गया, पानी को दूद के नाम से बेचने वाला ग्वाला, कल्पित रोज नाम चे भढ़ने वाले अधिकारी वर्ग, रेल में बीना टिकेट सफर करने वाले बाबु लोग, जाली दस्तवेज बनाने वाले सेठ और साहुकार, यह सब के सब देवताओं की भाती गर्दने चला रहे थे, जब दूसरे सहर में हलचल मच गई, मेलो में कदाचित आखे इतनी व्यक्रन होती होंगी, भीर के मारे छट और दिवार में कोई भेदना रहा, किन्तु अदालत में पहुचने की देर थी, पंडित अलोपिदीन इस अगाधवन के सिंग थे, अधिकारी वर्ग उनके भक्त, आमले उनके स चारो तरफ से दोड़े, सभी लोग विस्मृत हो रहे थे, इसलिए नहीं कि अलोपिदीन ने ये कर्म किया, बिल्कि इसलिए कि वह कानून के पंजे में कैसे आये, ऐसा मनुष्य जिसके पास असाध्य साधन करने वाला धन और अनन्य वाचलता है, वह क्यों कानून के किलों की एक सेना तयार हो गई, नियाय के मैदान में धर्म और धन में युद्ध ठन गया, वन्षिदर चुपचाप खड़े थे, उनके पास सत्य के सिवा ना कोई बल था, ना स्पश्ट वाशन के अतिरिक्त कोई सस्त्र, गवात है, किन्तु लोब से डामा डोल, यहां तक कि मुन्षिजी को नियाय भी अपनी और कुछ खीचा हुआ दिख परता था, वह नियाय का दरबार था, परन्तु उसके कर्मचारियों पर पक्षपात का नशा चाया हुआ था, किन्तु पक्षपात और नियाय का क्या मेल, जहां पक्षपात हो, वह नियाय की कलपना भी नह मात्मक हैं वह एक बड़े भारी आदमी हैं यह बात कलपना के बाहर है कि उन्हों ने थोड़े लाव के लिए ऐसा दुस्साहस किया हूँ यद्दपी नमक के दारोगा मुन्शी वनसीधर का अधिक दोस नहीं लेकिन यह बड़े खेद की बात है कि उसकी उद्दंडता और विचार हीनता के कारण एक भले मानुस को कष्ट जहलना पड़ा हम प्रसन्न हैं कि वह अपने काम में सजग और सचित रहता है किन्तु नमक से मुकदमे की बढ़ी हुई नमक हलाली ने उसके विवेक और बुद्धी को वरष्ट कर दिया वविश्य में उसे होशियार रहना चाहिए वकीलों ने ये फैसला सुना और उचल पड़े पंडित अलोपिदीन मुस्कुराते हुए बाहर निकले सोजन बांदुबों ने रुपेयों की लूट की उदारता का सागर उमर पड़ा उसक तो इस समय एक-एक कटू वाक्य एक-एक संकेत उनकी गरवागनी को प्रजोलित कर रहा था कदाचित इस मुकदमे में सफल होकर वह इस तरह अकरते हुए ना चलते आज उन्हें संसार का एक खेद जनक विचित्र अनुभव हुआ नियाय और विद्वता लंबी चोड़ी उपाधियां, बड़ी-बड़ी दाड़ियां, धीले-चोंगे एक भी सच्चे आदर का पात्र नहीं है। वंशिधर ने धन से बैर मोल लिया था, उसका मूल चुकाना अनिवार्य था। कटिनता से एक सप्ताह बीता होगा कि मुँ अतली का पढ़वाना आ पहुँचा, का बुड़ा रहे थे, कि चलते-चलते इस लड़के को समझाया था, लेकिन एक न सुनी, सब मनमानी करता है, हम तो कलवार और कसाई के तगाहे सहे, बुढ़ापे में भगत बन कर बैठे, और वहाँ बस वही सुखी तनख्वा, हमने भी तो नौकडी की है, और कोई ओधेदा नहीं थे, लेकिन काम किया, दिल खोल कर किया, और आप इमानदार बनने चले हैं, घर में चाहे अंधेरा हो, महजिद में अवश्य दिया आज लाएंगे, खेद ऐसी समझ पर, पढ़ना लिखना सब अकारत गया, इसके थोड़े ही दिनों बाद, जब मुन्शिवन्शिधर इस दुरावस्था में घर पहुँचे, और बुढ़े पिताजी ने समचार सुना, तो सिर पिट लिया, बोले, जी चाहता है कि तुम्हारा और अपना सिर फोर लू, बहुत देर तक पच्ता-पच्ता कर हाथ मलते रहे, क्रोध में कुछ कठोर बाते भी कहीं, और यदि वन बात भी नहीं की, इसी प्रकार एक सप्ता बीद गया, संधिया का समय था, बुढ़े मुंसी जी बैठे राम नाम की माला जपरह थे, इसी समय उनके द्वार पर सजा हुआ रथा कर रुगा, हरे और गुलाबी परदे, पच्छीय बैलो की जोरी, उनकी गर्दनों में नीले धागे, सींगे पीतल से जुरी हुई, कई नौकर लाठियां कंदो पर रखे साथ थे, उनसी जी अगवानी को दोड़े, देखा तो पंडित अलोपी दीन है, जुक कर दंडवत की और ललो चपो की बाते करने लगे, हमारे भाग ये उदय हुआ, जो आपके चरन इस द्वा मुँ में तो कालिक लगी हुई है, किन्तु क्या करे, लड़का अभागा का पूत है, नहीं तो आपसे क्यों मूँ छुपाना परता, इस वर निस संतान चाहे रखें, पर ऐसी संतान न दे, अलोपी दीन ने कहा, नहीं भाई साहब ऐसा ना कहिए, मुनसी जी ने चकित होकर कहा, सी संतान को और क्या कहूं, अलोपी दीन ने वातसलिय पूर्ण स्वर में कहा, कूल तीलक और पूरुशों की किर्ती उज्वल करने वाले संसार में, ऐसे कितने धर्म पढ़ायान मनुष्य है, जो धर्म पर अपना सब कुछ अरपन कर सके, पंडित अलोपी दीन ने वन किन्तो आज मैं स्वेच्छा से आपकी हिरासत में आया हूँ, मैंने हजारो रईस और अमीर देखे, हजारो उच्च पदाधिकारियों से काम पढ़ा, किन्तो मुझे पढ़ास्थ किया तो आपने, मैंने सब को अपना और अपने धन का गुलाम बना कर छोड़ दिया, मुझ कि यह महा से मुझे लज्जित करने और जलाने आये हैं, शमा प्रार्थना की चेश्टा नहीं की, वरन उन्हें अपने पिता की यह ठकूर सुहाती की बात असज्जे सी प्रतित हुई, पर पंडित जी की बाते सुनी, तो मन की मेल मिट गई, पंडित जी की और उरती हुई सद्रिष्टी से देखा, सद्भाव जलक रहा था, गर्व ने अब लज्जा के सामने सिर जुका दिया, शर्माते हुए बोले, ये आपकी उधारता है, जो ऐसा करते हैं, मुझसे जो कुछ अविनाय हुई है, उसे अक्षमा कीजिए, मैं धर्म की बेरी में जकड़ा हुआ नहीं तो वैसे मैं आपका दास हूँ, जो आग्या होगी वो मेरे सिर माते पर, अलोपीदीन ने विनित भाव से कहा, नहीं तट पर आपने मेरी प्रार्थना नहीं सुईकार की थी, किन्तु आज सुईकार करनी पड़ेगी, वन्शिधर बोले, मैं किस योग्य हूँ, किन् जो कुछ सेवा मुझसे हो सकती है, उसमें तुरूटी नहीं होगी, अलोपीदीन ने एक स्टांप लगा हुआ पत्र निकाला, और उसे वन्शिधर के सामने रख कर बोले, इस पद को सुईकार कीजिए, और अपने हस्ताक्षर कर दीजिए, मैं ब्रामन हूँ, जब तक ये सवाल पूरणा कीजिएगा, द्वार से ना हटूँगा, मुन्शिवंसिधर ने उस कागच को पढ़ा, तो कृतग्यता से आखों में आंसु भढ़ाए, पंडित अलोपीदीन ने उनको अपनी सारी जायदात का स्थाई मैनेजर नियत किया था, छाहजार बार्सिक बेतन के अतिरिक्त, रोजाना, खर्च अलग, सवारी के लिए घोडा, रहने को बंगला, नौकर, चाकर, मुफ्त, कंपित स्वर में बोले, पंडित जी, मुझमें इतनी सामर्थ नहीं है कि आपकी उदारता की परसंग्षा कर सको, किन्तो ऐसे उचपद के योग्ये नहीं हूँ मैं अलोपिदीन हसकर बोले, मुझे इस समय एक अयोग्य मनुष्य की हित जरूरत है, वन्षिधर ने गंभीर भाव से कहा, योग मैं आपका दास हूँ, आप जैसे किर्तिवान सज्जन पुरुष की सेवा करना मेरे लिए सोभाग्य की बात है, किन्तो मुझमें ना विद्या ह से कलम निकाली और उसे वन्षिधर के हाथ में देकर बोले, ना मुझे विद्यता की चाह है, ना अनुभव की, ना मर्मग्यता की, ना कार्य कुशलता की, इन गुणों के महत्व का परिचय क्खूब पा चुका हूँ, अब सोभाग्य और सुवसर ने मुझे वो मोती दे द जिसके सामने योग्यता और विद्यता की चमक फीकी पड़ जाती है, यह कलम लीजिए, अधिक सोज विचार न कीजिए, दस्थकत कर दीजिए, पर मात्मा से यही प्रार्थना है कि वह आपको सदेव नदी के किनारे वाला बे मुरावत, उद्धंड, कठोर, परंतु धर् द्रिष्ट दारोगा बनाये रखें, वनसिधर की आँखे डबडबा आई, रिदय के संकुचित पात्र में इतना ऐसान न समा सका, एक बार फिर पंडित जी की और भक्ती और स्रध्धा की द्रिष्टी से देखा, और कांपते हुए हाथ से मैनेजरी के कागस पर हस्ताक्ष कर दिये, आलोपी दीन ने प्रफुलित होकर उन्हें गले लगा लिया, धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको ये कहानी अच्छी लगे, तो कृपिया हमारी चैनल बुक्स फॉर यू को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और उसके साथ ही कमेंट कर दीजिएग और अपने तमाम दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, धन्यवाद